नमस्कार। लेक्चर नंबर सत्रह है भैया इंडियन नेशनल मूवमेंट का। पूरा वीडियो देखिए, स्किप मत कीजिएगा, सारी जानकारी मैं आपको दूँगा। आज हम पढ़ने वाले हैं क्रांतिकारी आंदोलन का पहला चरण। अभी तक आपने क्या पढ़ा? उदारवादी चरण पढ़ लिया भैया, जो नरमपंथी नेता थे उनकी विचारधारा क्या थी, वो 1885 से 1905 के बीच में जो टाइम पीरियड, जो भी घटनाएँ सब पढ़ ली। उसके 1905 से लेकर 1919 के बीच में जो घटनाएँ हैं, जो चरण चला, वो उग्रवादी चरण कहलाता है या इसे गर्मपंथी चरण कहते हैं। इनके काम करने का जो स्वभाव था थोड़ा गर्मपंथी टाइप था, उग्र था, लेकिन हिंसा तो ये भी नहीं करते थे। जब उग्रवादी चरण चल रहा था 1905 से 1919 के बीच में ना, तो इसी के पैरेलल में क्रांतिकारी हमारे जो लोग थे वो भी अपनी घटनाओं को अंजाम दे रहे थे, वो भी आंदोलन चला रहे थे। तो वो दौर क्रांतिकारी आंदोलन का पहला चरण कहलाता है। 1905 से 1920 समय पीरियड कहें या 1905 से 1915 कहें, क्योंकि मुख्य तौर पर पहले चरण की जो क्रांतिकारी घटनाएँ होती हैं वो 1905 से 1915 के बीच में ही होती हैं। अब 1915 में गांधी जी जब आ जाते हैं और गांधी जी के पीछे पीछे सभी क्रांतिकारी चलते हैं उनके ऊपर विश्वास करके, लेकिन 1922 में एक घटना घटती है। वो घटना थी चौरी चौरा कांड। चौरी चौरा गोरखपुर के पास है और यहाँ पर एक पुलिस थाने को जला दिया जाता है स्थानीय लोगों के द्वारा। 22 पुलिस वालों को जिंदा जला दिया जाता है। इस घटना के कारण गांधी जी एक आंदोलन जो चला रहे थे, असहयोग आंदोलन है, उसको वापस ले लेते हैं। असहयोग आंदोलन को वापस ले लेते हैं। ये खबर सुनते ही जो क्रांतिकारी थे वो दोबारा से क्रांतिकारी घटनाओं में पड़ जाते हैं और क्रांतिकारी आंदोलन चलने लगाते हैं। और ये आंदोलन जो क्रांतिकारी आंदोलन का द्वितीय चरण था, ये द्वितीय चरण 1920 से 1946 कहें या 1924 से 1946, क्योंकि मुख्य तौर पर घटनाएँ तो 1924 से 46 के बीच में ही देखने को मिलती हैं। तो क्रांतिकारी आंदोलन का दूसरा चरण गांधीवादी चरण के पैरेलल में चलता है, ये आप याद रखिए। तो नरमपंथी तो नरम स्वभाव के थे, अपनी मांगों को चिट्ठी के माध्यम से, पत्र के माध्यम से डिमांड करते थे अंग्रेजों को, जबकि उग्रवादी चरण के नेता या गर्मपंथी चरण के नेता ये अपनी मांगों को तो पहली बार में तो प्यार से मांगते थे, लेकिन उसके बाद अगर डिमांड पूरी नहीं होती थी वो चक्का जाम कर देते थे, हड़ताल कर देते थे, लेकिन हिंसा ये भी नहीं करते थे। अब क्रांतिकारियों के काम करने का तरीका बिल्कुल अलग था। वो क्या करते थे, वो भैया खून खराबे पे आ जाते थे। वो गोलियों, बंदूकों से बात करते थे। देश के लिए अपनी जान देने को तैयार थे। देश की खातिर ना वो अपने हाथों पे अपनी, अपने हथेली में अपने जान को लेकर चलते थे। उनको अपनी जान की कोई परवाह नहीं होती थी। ये थे हमारे क्रांतिकारी। भगत सिंह, सुखदेव, राजगुरु, चंद्रशेखर आज़ाद जैसे बड़े बड़े क्रांतिकारी वीरों के ही माध्यम से हमको आज़ादी मिल पाई है। तो हमें आज़ादी मिलाने, दिलाने में उदारवादियों का भी हाथ है, उग्रवादियों का भी हाथ है और हमारे क्रांतिकारी वीरों का भी हाथ है। तो आज हमें क्रांतिकारी आंदोलन का पहला चरण पढ़ना है बच्चा। तो मेन उद्देश्य तो भैया देश को आज़ाद कराना, उसके अलावा क्या उद्देश्य है? अंग्रेजी सत्ता में डर पैदा कर देना, डर का माहौल पैदा कर देना, क्योंकि अंग्रेज लोग हमारा शोषण कर रहे थे, हमारे लोगों को सता रहे थे। छोटी छोटी गलतियों पर हमें बहुत कड़ी कड़ी सजाएँ मिल रहे थे। उनके दिल में एक डर पैदा कर लेना कि भैया अगर आप इंडियन के साथ गलत व्यवहार करोगे या उनको सताओगे तो आप मार दिए जाओगे। अगर अंग्रेज़ों के दिमाग में ये डर रहेगा तो वो इंडियंस के साथ कोई बुरा व्यवहार नहीं कर पाएँगे। अब पहले चरण का क्रांतिकारी आंदोलन का शुरू होने का कारण क्या है? कई कारण है, मैं एक एक करके आपको बताता हूँ। सबसे पहली बात 1885 से 1905 का जो टाइम पीरियड रहा, वो उदारवादियों का रहा। एकदम चिट्ठी, मोहब्बत, प्यार से वो अपनी डिमांड करते थे, वो पूरी नहीं होती थी। तो इस कार्य प्रणाली से हमारे जो लोग थे असंतुष्ट थे। तो इस कारण से उन्होंने 1905 के बाद क्रांतिकारी रास्ते पर चलने का साहस किया। इसके पहले, इसके अलावा अट्ठारह सौ छियानवे से 1900 के बीच में, अट्ठारह सौ छियानवे से 1900 ईस्वी के बीच में भारत के अलग अलग इलाकों में बहुत अकाल पड़ा। इस अकाल में भैया सरकार का क्या फ़र्ज़ होता है बताइए? सरकार का फ़र्ज़ होता है कि अपने लोगों को, अपनी जनता को खुश रखे, उनकी प्रॉब्लम को सॉल्व करें। लेकिन अंग्रेज़ों ने क्या किया? अंग्रेज़ों ने हमारा और शोषण किया। एक तो हम जो है अकाल के कारण त्रस्त थे और दूसरा अंग्रेज़ों ने हमारा शोषण किया। तो गुस्सा तो आएगा ही। गुस्सा ऐसा आया कि हमने क्रांतिकारी मार्ग पे चल के उनकी खटिया खड़ी कर दी। इसके अलावा ब्रिटिश सेना में भारतीयों के साथ नस्ली भेदभाव हो रहा था। जो अंग्रेजी सेना थी ना, उसमें हमारे जो इंडियन भर्ती हो रहे थे, उनके साथ नस्लीय भेदभाव किया जा रहा था। गोरा रंग, काले रंग के आधार पर हमारे साथ भेदभाव किया जा रहा था। भैया अगर आप ने सुना हो तो जब अंग्रेज़ हमारे यहाँ हम पर रूल कर रहे थे ना, तो जो उनके क्लब थे, उनके जो ऐश आराम की जो जगह थी, वहाँ लिखा होता था कि Indians and dogs are not allowed, भारतीय और कुत्ते यहाँ अलाउड नहीं है, ऐसे बोर्ड लिखते थे वो। तो आप समझ पा रहे हैं क्या स्थिति रही होगी वहाँ। इसके अलावा प्लेग जैसी भयंकर बीमारी जब फैल रही थी भारत में, तो उस समय भी वो हमारा शोषण कर रहे थे। भारतीयों का कोई परवाह नहीं कर रहे थे कि भैया चाहे प्लेग से हम मरें चाहे जिएं, उनको कोई परवाह नहीं थी। इसके अलावा 1905 में जब बंगाल का विभाजन कर दिया जाता है तो उसके बाद भी हमारे जो लोग थे, क्रांतिकारी लोग थे, वो क्रांतिकारी रास्ते पर चलने के लिए मजबूर हो गए, क्योंकि बंगाल विभाजन करना उनको अच्छा नहीं लगा। क्योंकि बंगाल विभाजन करके अंग्रेजों ने क्या किया, फूट डालो और राज करो की नीति अपनाई, हम हिंदू मुसलमानों को अलग कर दिया एक तरीके से। इसके अलावा बाल गंगाधर तिलक जी, इनकी राष्ट्रवादी भावना से भी हमारे क्रांतिकारी प्रेरित हुए। इनके जो समाचार पत्र पत्र है ना, और ये जो उत्सव चलाते थे बाल गंगाधर तिलक, इसमें ऐसा मोटिवेट करते थे लोगों को, ऐसा मोटिवेट करते थे कि कई लोग क्रांतिकारी रास्ते पर चलने लग गए। इनका समाचार पत्र था, एक केसरी समाचार पत्र था, ये मराठी भाषा में था। किस भाषा में था? मराठी भाषा में। इसके अलावा एक मराठा दर्पण न्यूज़ था, ये अंग्रेजी भाषा में था। ये अंग्रेजी, याद रखिएगा, मराठा जो समाचार पत्र है इसका नाम मराठा भले है लेकिन ये अंग्रेजी भाषा में था। और केसरी जो था ये एक हिंद मराठी भाषा में था। और केसरी भाषा के कारण इनको कई बार जेल जाना पड़ा है। मुख्य तौर पर एक अट्ठारह महीने के लिए और छः साल के लिए जेल जाना पड़ा है। केसरी समाचार पत्र में ऐसी ऐसी मोटिवेटेड चीज़ें इन्होंने छापी कि लोग क्रांतिकारी रास्ते पे चल के उन्होंने क्रांतिकारी घटनाएँ कर दी, लोग अंग्रेज़ों को मार डाला। इस कारण से इनको भी सज़ा दी गई कि भैया आपके न्यूज़पेपर से ही वो क्रांतिकारी प्रेरित होकर ऐसा काम किए हैं। इसके अलावा ये उत्सव चलाते थे, शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव। इन उत्सव को चलाने का पर्पस ये था कि इन उत्सव के नाम पर हर साल लोग इकट्ठा हों और उन्हें मोटिवेट किया जा सके, देश के प्रति जागरूक किया जा सके, उनके अंदर राष्ट्रवाद की भावना जगाई जा सके। ठीक। अब इसके अलावा रूस में और आयरलैंड में क्रांतिकारी घटनाएँ हो रही थी, इससे भी हमारे जो क्रांतिकारी थे प्रेरित हुए थे।
ठीक, पूरे इंडिया में क्रांतिकारी आंदोलन का प्रारंभ क्षेत्र कौन सा था? तो महाराष्ट्र में ये क्रांतिकारी घटनाएँ सबसे पहले शुरू होती हैं और उसके बाद बंगाल, महाराष्ट्र और पंजाब में भी ये घटनाएँ होती हैं। ठीक है, तो विस्तार क्षेत्र बंगाल, महाराष्ट्र, पंजाब, लेकिन तीनों में से सबसे पहले जो शुरू हुआ था वो महाराष्ट्र में शुरू हुआ। लेकिन सबसे ज़्यादा जो क्रांतिकारी घटनाएँ हुई हैं ना वो बंगाल में हुई हैं। ठीक, तो हम इन्हें क्रांतिकारी राष्ट्रवाद कहते हैं। क्रांतिकारी राष्ट्रवाद। आपको जानकर हैरानी होगी कि 2007 से पहले 2007 से पहले इस जो क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की जगह ना क्रांतिकारी आतंकवाद किताबों में एनसीईआरटी में था, लेकिन ओपोजिशन के विरोध करने के कारण जो है अब किताबों में क्रांतिकारी आतंकवाद की जगह क्रांतिकारी राष्ट्रवाद आ गया है। ये शब्द हमारे लिए ये राष्ट्रवादी ही थे। ठीक है, एक नोट कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट नोट है। तो क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का जो पिता है ना वो वासुदेव बलवंत फड़के को कहा जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट नोट है। क्रांतिकारी भारत में क्रांतिकारी राष्ट्रवाद का पिता किसको बोला जाता है? तो आप बोलेंगे वासुदेव बलवंत फड़के को बोला जाता है। बस इतनी बात याद रखनी है। लेकिन अगर आपके दिमाग में प्रश्न आ रहा कि ये वसु वासुदेव बलवंत फड़के कौन थे, तो मैं आपको बता देता हूँ। तो भैया एक फड़के विद्रोह चला था 1879 में। ये किसानों का समूह था जिन्होंने विद्रोह किया था। ये पहला सशस्त्र विद्रोह था जो गणेश वासुदेव सॉरी जो वासुदेव बलवंत फड़के के नेतृत्व में चलाया गया था। ठीक है, और गणेश वासुदेव जोशी ने इनको इनका जो है केस लड़ा था, क्योंकि 1880 में इनको गिरफ्तार कर लिया था और बाद में इनकी मृत्यु अठारह सौ तिरासी में हो जाती है। तो फिलहाल आपको ये क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के पिता वासुदेव बलवंत फड़के थे, इनको माना जाता है, यही याद करना है। इन्होंने सबसे पहले अंग्रेजों के प्रति सशस्त्र उठा लिए हैं, समझ लीजिए। लेकिन क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की पहली घटना जो मानी जाती है, राष्ट्रवादी घटना मतलब राष्ट्रवादी घटना मतलब ऐसी घटना जो देश के लिए की जा रही हो, खुद पर्सनल एजेंडा के लिए नहीं। इससे पहले भी कई घटनाएँ होती थी कि अंग्रेजों को मार दिया जाता था, लेकिन वो पर्सनल दुश्मनी होती थी। देश के लिए किसी अंग्रेज की हत्या करना वो एक राष्ट्रवादी घटना है, क्रांतिकारी राष्ट्रवादी घटना है। तो पहली घटना क्या है? पहली घटना है चापेकर बंधुओं ने रैंड और आयरस्ट की हत्या कर दी थी 1879 में। ठीक है, तो ये देखिए chapekar Bandhu मतलब तीन भाई थे ये लोग। तो एक देखिए नाम है दामोदर हरि चापेकर एक का नाम, दूसरे का नाम वीर बाल कृष्ण हरि चापेकर है और तीसरे का नाम वीर वासुदेव हरि चापेकर। लेकिन ये दो भाइयों ने, ये जो दामोदर हरि चापेकर हैं और वीर बाल कृष्ण हरि चापेकर हैं, इन्होंने ही हत्या की थी किसकी? रैंड और आयरेस्ट की। ये रैंड और आयरेस्ट कौन थे, इनकी क्यों हत्या कर दी अट्ठारह सौ सत्तानवे में पुणे के अंदर? देखिए मैं बताता हूँ कारण। अट्ठारह सौ छियानवे पंचानवे के आसपास पुणे में भयंकर प्लेग फैला हुआ था। उस प्लेग की जांच के लिए अंग्रेजों ने एक समिति का गठन किया था। उस समिति के ये कमिश्नर थे रैंड और ये आयरेस्ट। और जब ये प्लेग की जांच करने के लिए घर घर जा रहे थे तो घरों में घुस घुस कर जो वहाँ की औरतें थी उनके साथ गलत व्यवहार कर रहे थे। ठीक है, तो उनके साथ गलत व्यवहार कर रहे थे, इसी कारण से इनकी हत्या कर दी गई chapekar बंधुओं के द्वारा, दो भाइयों के द्वारा। थे तीन भाई, लेकिन इन दो भाइयों ने ही पार्टिसिपेट किया था इसकी हत्या में। ठीक, तो chapekar बंधुओं का इतिहास पहले जान लीजिए, क्यों इन्होंने हत्या की है। chapekar बंधु ये तीन भाई है ना, जिनमें बालकृष्ण हरि और दामोदर हरि, इन्होंने हत्या की थी। और तीनों लोग जो है ना, ये तीनों लोग मिलकर एक व्यायाम मंडल चलाते थे। व्यायाम मंडल एक ऐसा संगठन था जहाँ पे लोग, यूथ आते थे, कसरत करते थे, व्यायाम करते थे दुनिया की नज़र में। लेकिन वो वास्तव में एक क्रांतिकारी संगठन था, क्योंकि उस समय क्रा-, जो क्रांतिकारी संगठन है खुलेआम तो चलाया नहीं जा सकता था। इसी कारण से एक व्यायाम मंडल चलाया जाता था इनके द्वारा, जहाँ पे यूथ आते थे, कसरत करते थे, एक्सरसाइज करते थे और वहीं पर इकट्ठा होके क्रांतिकारी घटनाओं को अंजाम देने की बात भी करते थे। ये याद रखेंगे। अब एक बार जब हुआ क्या, जब प्लेग कमिश्नरों के द्वारा गलत व्यवहार किया जा रहा था हमारे घरों की औरतों के साथ, तो इस बात को बाल गंगाधर तिलक ने अपने अखबार केसरी में भी छापा। और इसके अलावा शिवाजी उत्सव जब हो रहा था ना, उसमें भी इन्होंने एक भाषण दिया। इन्होंने कहा कि भैया देखिए, जैसे छत्रपति शिवाजी ने अफजल की हत्या की थी, वैसे भी, वैसे ही अंग्रेजों की भी हत्या कर दी देनी चाहिए जो हमारी बहू बेटियों के साथ ऐसा गलत व्यवहार किए जा रहे हैं।
ठीक है, अंग्रेज़ों के साथ भी वही व्यवहार करना चाहिए जो छत्रपति शिवाजी ने अफजल के साथ किया था। तो इससे प्रेरित होकर chapekar बंधुओं ने ठान लिया कि भैया अब अंग्रेज को ख़त्म कर देना है। तो रैंड और लेफ्टिनेंट आयरेस्ट की हत्या कर दी इन chapekar बंधुओं ने, और बाद में अंग्रेजों ने पकड़कर इनको फांसी दे दी थी। और बाल गंगाधर तिलक को भी दोषी ठहराया अंग्रेजों ने। उन्होंने कहा कि आप ही के प्रेरणा से प्रेरित होकर इन्होंने रैंड और आयरेस्ट की हत्या की है, इसलिए बाल गंगाधर तिलक को भी अठारह सौ सत्तानवे में 18 महीने की सज़ा दे दी जाती है। तो जब जेल से छूट कर आते हैं तो उसके बाद इनको मिलती है उपाधि लोकमान्य तिलक। तो लोकमान्य की की उपाधि इनको बाद में मिलती है। ठीक, अब देखिए chapekar बंधु कहते हैं पकड़े नहीं गए होते, लेकिन द्रविड़ बंधुओं ने इनको पकड़वा दिया। ये दो भाई थे द्रविड़ बंधु, इन्होंने चुगली कर दी और chapekar Bandhu, चापेकर जो भाई थे ये पकड़े गए। लेकिन कोई दिक्कत नहीं, भले चापेकर भाइयों को फांसी पे चढ़ा दिया गया, लेकिन छोड़ा नहीं गया इन द्रविड़ भाइयों को। द्रविड़ भाइयों ने जो अंग्रेज़ों को सूचना दी थी कि चापेकर भाई कहाँ हैं, तो इन द्रविड़ भाइयों को मार डाला गया व्यायाम मंडल के द्वारा, जो चापेकर भाइयों के द्वारा चलाया जा रहा था। तो इस प्रकार से भैया ये पहली राजनीतिक हत्या मानी जाती है। तो ये घटना कहाँ की है? महाराष्ट्र की है। अगले वीडियो में हम महाराष्ट्र में नासिक षड्यंत्र केस पढ़ेंगे 1909 में, जहाँ पर आप वी डी सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर के बारे में कंप्लीट जानकारी लेंगे। काले पानी की सज़ा उनको हो गई थी, वो सब मैं अगले वीडियो में बताऊंगा। तो आज के इस वीडियो में आपने पढ़ा कि chapekar बंधुओं ने कैसे रैंड और आयरेस्ट अंग्रेज की हत्या कर दी है, जिसके लिए उनको फांसी हो गई थी। तो पूरी कहानी मैंने आपको बता दिया। और एक और फैक्ट है कि क्रांतिकारी राष्ट्रवाद के पिता वासुदेव बलवंत फड़के को माना जाता है, नोट कर लीजिएगा। ठीक है, तो बाकी की जानकारी अगले वीडियो में होगी। अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिए दोस्तों के साथ। हम आपसे मिलते हैं अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।